प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के अंतर्गत आज हम इसका तीसरा पार्ट ले रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के ऊपर मैं चार लेक्चर अपलोड करूंगा। तो आज हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के अंतर्गत तीसरा लेक्चर ले रहे हैं। जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया है, लेक्चर नंबर नाइन पार्ट थ्री, मतलब अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के ऊपर आज हम तीसरा पार्ट ले रहे हैं। लेक्चर नंबर नौ है और इसका तीसरा पार्ट है। तो बेटा आज हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो समकालीन परिवर्तन है, समकालीन परिवर्तनों से संबंधित तीसरा जो लेक्चर ले रहे हैं, तीसरा जो पार्ट ले रहे हैं, वो तीसरे पार्ट में किसकी चर्चा करेंगे? पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध। मतलब जब सोवियत संघ का विघटन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो उस समय जो राष्ट्रपति थे वो कौन थे सोवियत संघ के? गोर्बाचेव। तो गोर्बाचेव ने ये दो सिद्धांत दिए थे कि भाई अब हमें वास्तव में जो है हमारी व्यवस्था के अंतर्गत कुछ परिवर्तन करना है। अब ये क्या परिवर्तन है, इनके क्या भावार्थ हैं, ये सारी बातें मैं आपको समझाऊंगा। आज का लेक्चर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि मैं एमए के विद्यार्थियों को जब महाविद्यालय में पढ़ाता हूँ तो मैंने अक्सर विद्यार्थियों से प्रश्न किया कि क्या बेटा आप पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट के बारे में मुझे कुछ जानकारी दे सकते हैं? तो कहते हैं कि सर हमने ये शब्दावली सुनी ही आज है। तो पुराने से प्यारे विद्यार्थियों, इसी कारण मैंने इसके ऊपर अलग से लेक्चर बनाने का निर्णय लिया और यही वो कारण है जिनकी वजह से मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो समकालीन परिवर्तन हो रहे हैं इसके ऊपर मैं अलग-अलग रूप में चार लेक्चर अपलोड करूंगा। तो आज हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन से संबंधित तीसरा भाग ले रहे हैं। इसका चौथा भाग होगा सोवियत संघ का जो विघटन होता है, उस विघटन के बारे में आपको सारी बातें समझाई जाएंगी। तो प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, सर्वप्रथम प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं <clears throat> उसकी जानकारी सूचना आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूं आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, मैं सर्वप्रथम यहाँ आपको एक बात बताना चाह रहा हूँ। क्या देखिएगा, आप जीवन में चाहे कुछ भी करना चाहें, आप राजनीति विज्ञान में महाविद्यालय में प्रोफेसर बनना चाहते हैं या राजनीति विज्ञान विषय से आप आईएएस की तैयारी करना चाह रहे हैं या किसी और प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करना चाह रहे हैं, तो मैं आपको एक सूत्र देना चाह रहा हूं आज। प्राण से प्यारे विद्यार्थियों, आप सर्वप्रथम ये तय कर लीजिएगा कि मुझे प्रोफेसर बनना है, आईएएस अधिकारी बनना है, जो कुछ भी है लक्ष्य आप निर्धारित करें और लक्ष्य निर्धारित करने के बाद में आप बार-बार उसका मनन करें। मतलब आपका जैसा विचार होगा उस विचार के अनुरूप आप परिवर्तित होते चले जाएंगे। मैं आपको सूत्र दे रहा हूं कि विचार ही वस्तु बन जाया करते हैं। आपके जैसे विचार होंगे आप वैसे ही बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपके विचार यदि बार-बार ये आ रहे हैं कि मुझे महाविद्यालय का प्रोफेसर बनना है, प्रोफेसर बनना है, प्रोफेसर बनना है, आईएएस बनना है, आईएएस बनना है, आईएएस बनना है, तो आपका जो ये विचार है वो विचार आपके रोम रोम में जब समाहित हो जाएगा तो विचार आपको बाध्य कर देंगे कि आप उस प्रकार से कठिन से कठिन मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे। जब आप मेहनत करेंगे तो निश्चित रूप में आपको सफलता मिलेगी। इसलिए सफलता का एक ही सूत्र है कि विचार ही वस्तु बन जाया करते हैं। आपके जैसे विचार होंगे, आप जैसा सोचेंगे, आप वैसा ही बन जाएंगे। क्या कारण है कि एक व्यक्ति प्रधानमंत्री पद तक पहुंच जाता है? क्या कारण है कि एक व्यक्ति पंछी बना रहता है? केवल विचार की तो बात है। ये पूरी दुनिया जो है वो विचारों की तो अभिव्यक्ति है। सारा जो खेल वो विचारों का है तो खेल है। मैं यहाँ आपके सामने जो प्रतिदिन एक लेक्चर अपलोड करता हूँ, ये विचार की ही तो देन है। मैंने सबसे पहले तय किया था कि महाविद्यालय में विद्यार्थियों को राजनीति विज्ञान अच्छे से नहीं समझाया जाता है, तो क्यों ना मैं मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों को कोई ऐसा रास्ता तलाश करूं जिससे कि सभी विद्यार्थी राजनीति विज्ञान को समझें। चूंकि महाविद्यालय में तो मैं 100, 200, 300, 1000, 2000 बच्चों को ही पढ़ा सकता हूं, बस इतना ही तो कर सकता हूं। ठीक है भाई, प्रत्येक कालांश में मैं जाता हूं तो वहां पर सेक्शन के अंतर्गत जो संख्या होती है बच्चों की 80 होती है, अधिकतम 120 कर देंगे, तो डेफिनेटली यहाँ मैं सीमित संख्या में विद्यार्थियों को समझा सकता हूँ। तो फिर मेरा ये विचार आया कि भाई मैं सभी विद्यार्थियों को राजनीति विज्ञान समझाना चाहता हूँ, तो विचार की शुरुआत हुई ना। अब मेरा विचार आ गया, फिर मैंने ये तय कर लिया कि अब मुझे YouTube चैनल बनाना है और मुझे अपने लेक्चर अपलोड करने हैं। तो सबसे पहले विचार आया, अब मेरे विचार मजबूत हुए, उनके अनुरूप में ढलता चला गया, ढलता चला गया तो आपके सामने आ गया। बेटा इसी प्रकार से विचारी वस्तु बन जाया करते हैं, आप जैसा सोचेंगे वैसा बन जाएंगे। इसलिए यदि आपको राजनीति विज्ञान बेहतर तरीके से समझना है तो प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर अपलोड करता हूँ आप इसको गंभीरता से गहराई से समझने का प्रयास कीजिएगा। यदि आप गंभीरता और गहराई से समझेंगे तो राजनीति विज्ञान में आपको कहीं पर भी असफलता हाथ नहीं लगेगी, आप सफल होंगे होंगे होंगे, मैं दृढ़ विश्वास से कह रहा हूं। और जो विद्यार्थी मेरे चैनल से जुड़ चुके हैं उनको इधर उधर भटकने की कतई आवश्यकता नहीं है। मेरा मूल लक्ष्य है कि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत मैं संपूर्ण पाठ्यक्रम अपलोड करूंगा। इसके लिए चाहे मुझे कितनी ही मेहनत क्यों ना करनी पड़े, क्योंकि मेरा लक्ष्य है राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए राजनीति विज्ञान में मैं गोते लगाऊंगा, तैरूंगा और डूबूंगा, और उसके बाद में मैं मेरे विद्यार्थियों को अच्छे से रूप में राजनीति विज्ञान को समझाऊंगा। यस डियर स्टूडेंट्स, ध्यान दें, देखिएगा वास्तव में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो समकालीन परिवर्तन है, इसके अंतर्गत हम आज ले रहे हैं पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध। मतलब जो ये दो शब्दावली है, इन दो शब्दावलियों को समझना है। ये दो शब्दावलियां क्या है, कौन है देने वाले? ये देने वाले हैं सोवियत संघ के राष्ट्रपति गोर्बाचेव। गोर्बाचेव के सामने ही सोवियत संघ का विघटन हुआ था। अब इधर देखिएगा, मैंने यहाँ आपके लिए एक डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम से कुछ महत्वपूर्ण बातें पहले तो समझें बेटा। सबसे पहले तो मैं यहाँ ये बताऊंगा कि आप चूंकि पेरेस्ट्रोइका,ग्लासनोस्ट तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध, मतलब इन दो सिद्धांतों के संदर्भ में आप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझ रहे हैं, तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को समझना हो, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझना हो, तो सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना होगा क्या कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो प्राथमिक अभिनेता होता है, जैसे मैंने यहाँ नोट किया है मतलब अभिनेता, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो प्राथमिक अभिनेता होता है, कार्यकर्ता होता है, इकाई होता है, वो राष्ट्र राज्य होता है। ठीक है बेटा, तो यहां पर आप देखिएगा सोवियत संघ एक अभिनेता के रूप में है, एक आ, मतलब चूंकि राष्ट्र राज्य है सोवियत संघ, उसके बाद विघटन हो जाता है, है पंद्रह गणराज्यों में इसका जो है बंटवारा हो जाता है। पर ये बातें बाद में ध्यान दें, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का प्राथमिक अभिनेता राष्ट्र राज्य होता है, तो सोवियत संघ स्वयं एक राष्ट्र राज्य था। ठीक है बेटा, उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले। उसके बाद में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का उद्देश्य देखना होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का उद्देश्य क्या होता है? राष्ट्रीय हित। तो सभी राष्ट्र राज्य अपने अपने हित की बात करते हैं भाई, सोवियत संघ का अपना हित, अमेरिका का अपना हित। तो वास्तविक रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले सोवियत संघ साम्यवादी विचारधारा का प्रचार प्रसार कर रहा था, है, और अमेरिका पूंजीवादी विचारधारा का प्रचार प्रसार कर रहा था, डेफिनेटली कर रहे थे, तो अपने अपने राष्ट्रीय हित की बात कर रहे थे। और फिर तीसरा आता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का साधन और साध्य। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का साधन और साध्य क्या होता है बेटा? शक्ति होता है। क्या होता है? शक्ति होता है। हालांकि ये बातें मैंने पीछे आपको बेहतर तरीके से समझा दी पिछले जो लेक्चर है। इसके बाद में देखो, राष्ट्रों के बीच में जो संबंध स्थापित होते हैं, राष्ट्र राज्यों के बीच में, अभिनेताओं के बीच में जो क्रिया और प्रतिक्रिया होती है, अभिनेताओं के बीच में, राष्ट्र राज्यों के बीच में जो अंतरक्रिया होती है, उसकी जो अभिव्यक्ति होती है वो विदेश नीति के रूप में होती है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की जो अभिव्यक्ति होती है वह विदेश नीति के रूप में होती है। अतः विदेश नीति का अध्ययन इसमें स्वतः समाहित हो जाता है। और इसी के साथ में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की जो राष्ट्र राज्य के बीच में संबंध है, उन संबंधों की अभिव्यक्ति एक प्रक्रिया के रूप में होती है। और वह प्रक्रिया के रूप में कैसी होती है? एक तरफ तो होता है राष्ट्र राज्य के बीच में संघर्ष, मतलब संघर्ष होता है तो संघर्ष का समाधान भी किया जाता है, तो वहां वास्तव में संघर्ष का समाधान किया जाता है। और इसी के साथ में यहाँ राष्ट्र राज्य के बीच में शक्ति के लिए संघर्ष होता है। तो इस तरीके से पांच बातें आ जाती हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को ठीक से समझना हो तो पांच बातें आपकी समझ में आनी चाहिए। नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अभिनेता कौन है? राष्ट्र राज्य। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का उद्देश्य क्या है? नोट करेंगे राष्ट्रीय हित। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का साधन और साध्य क्या है? नोट करेंगे शक्ति। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अभिव्यक्ति किसमें होती है? विदेश नीति में। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रक्रिया दो रूप में आती है सामने, किस किस में? संघर्ष समाधान और शक्ति के लिए संघर्ष। बस ये पांच बातें आप समझ जाइएगा, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में आपको कतई दिक्कत नहीं आएगी। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात मैंने लिखी है नंबर एक दो, स्वतंत्रता और समानता। यहाँ हालांकि मैंने तीन ही लिखा है, तो चौथा विदेश नीति कर लेंगे और पांचवा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की प्रक्रिया कर लेंगे। ठीक है, प्रक्रिया में दो बातें आ जाएंगी, संघर्ष समाधान, संघर्ष समाधान, शक्ति के लिए संघर्ष। तो पांच बिंदु यहां तैयार कर लेंगे। फिर मैंने लिखा है नंबर वन, नंबर टू, स्वतंत्रता समानता, स्वतंत्रता समानता। इसका मतलब यह है कि वास्तविक रूप में चाहे राजनीति विज्ञान हो या फिर जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति हो, देखो मुख्य समस्या होती है स्वतंत्रता और समानता के बीच सामंजस्य स्थापित करने की। चूंकि उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले सोवियत संघ के अंतर्गत समानता पर तो बल दिया जा रहा था, लेकिन स्वतंत्रता को नजरअंदाज किया जा रहा था, अनदेखी की जा रही थी। तो ऐसी स्थिति में लोगों का दम घुटने लग गया था, इसलिए वहां पर आंदोलन हुआ और आंदोलन होने के बाद में वहां वास्तविक रूप में उदारीकरण की प्रक्रिया को अपनाया गया। मैं थोड़ा संकेत दे रहा हूं यहाँ, तो इसलिए आप ये नोट करेंगे कि राजनीति विज्ञान की जो मुख्य समस्या है वो यही है कि स्वतंत्रता और समानता के मध्य सामंजस्य कैसे बिठाया जाए। किसी भी देश में स्वतंत्रता या समानता एक के ऊपर बल दिया जाता है, अति के ऊपर बल दिया जाता है, तो डेफिनेटली उसका अंत होता ही होता है। तो सोवियत संघ के अंतर्गत वास्तविक रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले समानता के ऊपर तो बल दिया गया था, लेकिन स्वतंत्रता पर बल नहीं दिया गया था। इसलिए यहाँ पर समानता की अति तो थी लेकिन स्वतंत्रता नहीं थी। ऐसी स्थिति में फिर सोवियत संघ का विघटन हुआ। अब कैसे हुआ, क्या हुआ, इसका क्या क्रम था, ये इससे अगले लेक्चर में बात करेंगे। आज तो हम केवल ये दो सिद्धांत ले रहे हैं, पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट। अब इधर आइए बेटा, मैंने यहाँ नोट किया है पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट। देखो ये दो सिद्धांत हैं जो कि गोर्बाचेव ने दिए हैं। इसके संदर्भ में, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के संदर्भ में कि अब हमें अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में कुछ परिवर्तन लाना है। कौन कह रहे हैं? गोर्बाचेव कह रहे हैं। तो इसका भावार्थ क्या है पहले तो ये समझे। देखो पेरेस्ट्रोइका का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है बेटा पुनः संरचना। क्या? पुनः संरचना। मतलब यहाँ गोर्बाचेव ने ये कहा है कि भी अब हमें यहाँ वास्तविक रूप में हमारी जो व्यवस्था है, हमारी जो राजनीतिक व्यवस्था है, इसके अंतर्गत जो है दोबारा से इसके अंतर्गत परिवर्तन करना है। ठीक है, तो पुनः संरचना और ग्लासनोस्ट का शाब्दिक अर्थ होता है खुलापन। खुलापन का मतलब ये होता है कि यहाँ पर कुछ स्वतंत्रता दी जाए, कुछ स्वतंत्रता दी जाए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट का अर्थ है पुनः संरचना और खुलापन। तो इसका मतलब यह है कि यदि हमें वास्तविक रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे में जो सोवियत संघ का विघटन होता है, इस विघटन के अंतर्गत यदि सभी बातें समझनी है तो हमें ये दो सिद्धांत भी समझने हैं। कौन कौन से? पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट। ये दोनों सिद्धांत देने वाले कौन है?
उस समय जो राष्ट्रपति थे सोवियत संघ के, वो थे गोर्बाचेव। तो गोर्बाचेव के द्वारा ही ये सिद्धांत दिए गए हैं। अब ये क्या है, आप ध्यान दें। सबसे पहले नोट करेंगे दोनों का अर्थ क्या है। मतलब जो ये पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट है, इन दोनों का अर्थ है लोकतंत्रीकरण, उदारवाद तथा कल्याणवाद रहा है। मतलब इन दोनों सिद्धांतों का अर्थ ये रहा है कि विशेषकर जो है लोकतंत्रीकरण, उदारवाद तथा कल्याणवाद के ऊपर बल दिया जाए। तो गोर्बाचेव ने यहाँ ये वास्तव में परिवर्तन की बात की। क्या परिवर्तन की बात की कि भी आप धीरे धीरे जो है वास्तविक रूप में लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया को अपनाया जाए, क्योंकि वहां पर एक दलीय व्यवस्था थी, वन पार्टी सिस्टम। आज चीन में भी देख सकते हैं वन पार्टी सिस्टम, एक दलीय व्यवस्था, साम्यवादी दल है। तो यहाँ लोकतंत्रीकरण के ऊपर बल दिया जाने लगा और इसी के साथ में उदारवाद, मतलब उदारवाद का केंद्र बिंदु स्वतंत्रता होता है, तो स्वतंत्रता पर बल दिया गया तथा कल्याणवाद की बात की गई, मतलब जनता के कल्याण की बात की गई। इसलिए गोर्बाचेव यहाँ वास्तविक रूप में जो दोनों सिद्धांत हैं, इन दोनों का अर्थ क्या बता रहे हैं, लोकतंत्रीकरण, उदारवाद तथा कल्याणवाद रहा है। आप नोट कीजिएगा ये बात, क्या दोनों का अर्थ मतलब पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट दोनों का अर्थ क्या है, लोकतंत्रीकरण, उदारवाद तथा कल्याणवाद रहा है। ठीक है बेटा, इसके बाद में दोनों ही सिद्धांत, फिर से बोल रहा हूं मैं, दोनों ही सिद्धांत मतलब पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, दोनों ही सिद्धांत एक ऐसे सुव्यवस्थित तथा अंतर्निर्भर विश्व की स्थापना पर बल देते हैं जो अपनी विभिन्नता के बावजूद एक साझी मानवीय सभ्यता द्वारा विश्व स्तर पर बंधा हो। बहुत महत्वपूर्ण बात है, मतलब ये दोनों ही सिद्धांत एक ऐसी सुव्यवस्थित तथा अंतर्निर्भर विश्व व्यवस्था की स्थापना पर बल देना चाहते हैं। कौन? गोर्बाचेव ये चाहते हैं इन दोनों सिद्धांतों के माध्यम से कि एक ऐसी विश्व व्यवस्था की स्थापना हो जो अपनी विभिन्नता के बावजूद, ठीक है विभिन्नता तो होगी, लेकिन विभिन्नता के बावजूद एक साझी, मतलब एक मिली हुई, हम्म, एक साझी मानवीय सभ्यता, साझी मानवीय सभ्यता द्वारा विश्व स्तर पर बंधा हो, मतलब पूरा विश्व ही वास्तविक रूप में एक साझी मानवीय सभ्यता के द्वारा बंधा हुआ हो, ऐसी विश्व व्यवस्था की स्थापना के ऊपर ही बल देते हैं। मतलब इनका कहना यह है कि वास्तविक रूप में जो शीत युद्ध चला हुआ है, भाई दूसरे विश्व युद्ध के बाद में शीत युद्ध की शुरुआत हो गई थी, एक तरफ पूंजीवादी गुट, दूसरी तरफ साम्यवादी गुट। पूंजीवादी गुट का नेतृत्व कौन करता है? संयुक्त राज्य अमेरिका है। साम्यवादी गुट का नेतृत्व कौन करता है? सोवियत संघ। तो यहाँ पर गोर्बाचेव का कहना है कि भाई अब हमें इस तनातनी को पूर्ण रूप में समाप्त करना है और हमें आर्थिक विकास के ऊपर बल देना है। अब जब आर्थिक विकास के ऊपर बल देना है तो ऐसी स्थिति में हमें एक साझी मानवीय सभ्यता का निर्माण करना है जो कि पूरे विश्व स्तर पर स्थापित हो सके। इसलिए तनाव बढ़ाने नहीं है बल्कि तनाव को पूर्ण रूप में समाप्त करने। मतलब यहाँ पर इन्होंने उदारवाद के ऊपर विशेष बल दिया कि भी कैसे भी हो स्वतंत्रता के ऊपर बल दिया जाना चाहिए। देखो बेटा, उदारवाद का केंद्र बिंदु स्वतंत्रता होता है, जबकि साम्यवाद समाजवाद का केंद्र बिंदु समानता होता है। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इन्होंने उदारवाद के ऊपर बल दिया। जैसा कि आज हम देखते हैं चीन के अंतर्गत भी धीरे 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 उदारवाद की प्रक्रिया जारी है, ये बात भी आपको ध्यान में रखना है। आप जरा गौर कीजिएगा, तीसरी बात आती है नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, क्या कि दोनों, दोनों मतलब ये जो दोनों सिद्धांत है पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, बेटा ध्यान देंगे, दोनों ही सिद्धांत स्वीकार करते हैं कि एक शस्त्रधारी विश्व, सैन्य ब्लॉक वाला टकराव, वादी दृष्टिकोण, शीत युद्ध के तनाव तथा झगड़ों से भरा वातावरण, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा तथा विकास तथा कल्याण में अपना योगदान नहीं दे सकते। अब बेटा ये निष्कर्ष की बात है, मैं से प्यारे विद्यार्थी आप ये तीसरी बात समझ जाइएगा, ये पूरा लेक्चर इजीली समझ में आ जाएगा। क्या बेटो, ये दोनों ही स्वीकार करते हैं, मतलब गोर्बाचोव ने जो दो सिद्धांत दिए पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, मतलब गोर्बाचोव कह रहे हैं कि भी दो, ये दो सिद्धांत हैं, इन दोनों सिद्धांतों के आधार पर जो है विश्व की व्यवस्था स्थापित हो, अंतर्राष्ट्रीय संबंध स्थापित हो, ये गोर्बाचोव कह रहे हैं। तो वास्तव में ये दोनों ही सिद्धांत स्वीकार करते हैं, ये दोनों जो सिद्धांत है पुनः संरचना खुलापन मतलब पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, ये दोनों ही सिद्धांत स्वीकार करते हैं। क्या करते हैं कि एक शस्त्रधारी विश्व, शस्त्रधारी विश्व, क्योंकि सभी जो देश है, राष्ट्र राज्य है, वो अपने अपने शस्त्र बढ़ाने में लगे हुए हैं, आज भी लगे हुए हैं, आज भी लगे हुए हैं। तो ये एक शस्त्रधारी विश्व, सैन्य ब्लॉक वाला टकराववादी दृष्टिकोण, जब एक तरफ पूंजीवादी गुट है, दूसरी तरफ साम्यवादी गुट, तो ये दोनों आपस में टकरा रहे हैं। तो गोर्बाचोव कह रहे हैं कि अब ये ठीक बात नहीं है, अब इस टकराव को समाप्त करो। इसके साथ में शीत युद्ध के तनाव तथा झगड़ों से भरे वातावरण, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा तथा विकास तथा कल्याण में अपना योगदान नहीं दे सकते। मतलब गोर्बाचोव ये कह रहे हैं, ये दोनों सिद्धांत ये कह रहे हैं कि भाई अभी जो है ये जो शस्त्रधारी विश्व है, प्रत्येक चूंकि पूंजीवादी गुट भी अपने शस्त्र बढ़ा रहा है, है? साम्यवादी गुट भी अपने शस्त्र बढ़ा रहा है, सैन्य ब्लॉक टकराव हो रहा है, जैसे नाटो, सीटो, सेंटो आपस में भिड़े हुए हैं। इसी के साथ में शीत युद्ध आपस में हो ही रहा है, मतलब एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ सोवियत संघ, तो इनमें मस्तिष्क के माध्यम से गर्मा गर्मी चल रही है। हालांकि वास्तविक युद्ध यह नहीं हो रहा है, इसना युद्ध हो रहा है। यहाँ जो गोला बारूद है वो कागज के गोला बारूद है, वास्तविक युद्ध नहीं हो रहा है, लेकिन मस्तिष्कों में वास्तविक रूप में देखा जाए तो युद्ध जैसी स्थिति है कि कभी भी गर्म युद्ध हो सकता है। तो ये शीत युद्ध के तनाव तथा झगड़ों से जो भरा वातावरण है, ये वातावरण वास्तविक रूप में जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा तथा विकास तथा कल्याण में अपना योगदान नहीं दे सकता। इसलिए गोर्बाचोव इन दोनों सिद्धांतों के माध्यम से ये कह रहे हैं कि भाई अब इस टकराव को समाप्त किया जाना चाहिए, तभी जाकर के शांति, सुरक्षा, विकास और कल्याण हो सकता है, अन्यथा शांति, सुरक्षा, विकास तथा कल्याण नहीं हो सकता। तो वास्तविक रूप में ये दोनों ही सिद्धांत विशेषकर शांति, सुरक्षा, विकास तथा कल्याण की बात करते हैं, विश्व में शांति स्थापना की बात करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अब चौथी बात आती है यहाँ, तीन विश्वों का अस्तित्व, अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में जो गोर्बाचोव हैं, गोर्बाचोव हैं वो कह रहे हैं कि तीन विश्वों का अस्तित्व, तीन विश्व। अब तीन विश्व कौन कौन से पहले तो ये समझे। एक तो है आक्रामक तथा विकसित पूंजीवादी विश्व, दूसरा है रचनाधीन समाजवादी विश्व, और तीसरा है तथा अविकसित निर्धन तथा अस्तर तीसरा विश्व। फिर से बोल रहा हूं मैं, मतलब तीन विश्वों का अस्तित्व मानवीय सभ्यता के विकास में सहायक नहीं हो सकता। मतलब गोर्बाचोव ये कह रहे हैं इन दोनों सिद्धांतों के आधार पर क्या कि तीन विश्वों का अस्तित्व, क्या तीन विश्वों का अस्तित्व मानवीय सभ्यता के विकास में सहायक नहीं हो सकता। अब वो तीन विश्व कौन कौन से हैं? नंबर एक आक्रामक तथा विकसित पूंजीवादी विश्व है ना, पूंजीवादी गुट का नेतृत्व अमेरिका कर रहा है। दूसरा विश्व कौन सा है? रचनाधीन समाजवादी विश्व, जिसका नेतृत्व सोवियत संघ कर रहा है। और तथा तीसरा विश्व कौन सा है? अविकसित निर्धन तथा अस्तर तीसरा विश्व, मतलब जो अविकसित देश है तीसरा होगा। तो तीन दुनियाएं हो गई है, तीन भागों में पूरी दुनिया को विभाजित कर दिया इन्होंने। तो गोर्बाचोव कह रहे हैं कि वास्तविक रूप में तीन विश्वों का अस्तित्व मानवीय सभ्यता, बेटा नोट करें यहाँ, मानवीय सभ्यता के विकास में सहायक नहीं हो सकते और यह असमान तत्वों का विश्व है। अब ध्यान दीजिएगा, मतलब यहाँ गोर्बाचोव कह रहे हैं कि यह असमान तत्वों का विश्व है, मतलब यहाँ इन तीनों में वास्तविक रूप में असमानताएं हैं, जिसमें कम या अधिक अविकसित देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर धनी, शक्तिशाली तथा विकसित देशों का नवउपनिवेशवादी नियंत्रण है। इससे आर्थिक तथा साथ साथ राजनीतिक पुनः संरचना की आवश्यकता है। अब ध्यान दें, अब बेटा फिर से बोल रहा हूं मैं, यह असमान तत्वों का विश्व है, मतलब यहां पर तीन विश्वों का अस्तित्व हो गया, एक तरफ पूंजीवादी गुट, दूसरी तरफ समाजवादी गुट, तीसरी तरफ अविकसित निर्धन देश हो गए, तीन हो गए। अब गोर्बाचोव कह रहे हैं कि वास्तविक रूप में देखा जाए तो मानवीय सभ्यता के विकास में ये तीन विश्व सहायक नहीं हो सकते। अब नहीं हो सकते तो इसका जवाब दे रहे हैं कि यह असमान तत्वों का विश्व है, मतलब यहाँ वास्तविक रूप में असमानता मौजूद है। तो ऐसी स्थिति में फिर क्या है, असमान तत्वों का विश्व है जिसमें कम या अविकसित देशों की अर्थव्यवस्थाओं, ध्यान दें, कम या अविकसित देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर धनी, शक्तिशाली तथा विकसित देशों का नव उपनिवेशवादी नियंत्रण है। समझ रहे हैं इसका मतलब? अब ऐसी स्थिति में क्या है, जब इसका नियंत्रण है तो इसे आर्थिक तथा साथ साथ राजनीतिक पुनः संरचना की आवश्यकता है। मतलब ऐसी स्थिति में जबकि धनी और शक्तिशाली विकसित देश अविकसित देशों को वास्तविक रूप में अपने नियंत्रण में रख रहे हैं, तो इस कारण इसे आर्थिक तथा साथ साथ राजनीतिक पुनः संरचना की आवश्यकता है। अब पुनः संरचना की आवश्यकता है तो ऐसी स्थिति में गोर्बाचोव ने यहाँ पर इसमें परिवर्तन की बात की और परिवर्तन की बात की तो इसे ही नाम दिया है पेरेस्ट्रोइका, अर्थात पुनः संरचना, मतलब आर्थिक तथा साथ साथ राजनीतिक पुनः संरचना की आवश्यकता है, जिससे कि वास्तविक रूप में जो धनी और शक्तिशाली देश हैं वो विशेषकर जो ये अविकसित देश है, अविकसित देश हैं, इनको वास्तविक रूप में शोषण का शिकार ना बनाए। इसके लिए इन्होंने ये कहा क्या आर्थिक तथा साथ साथ राजनीतिक पुनः संरचना की आवश्यकता है। तो ये तो होगा पुनः संरचना अर्थात पेरेस्ट्रोइका। ठीक है बेटा, अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद मैंने लिखा है बढ़ती अंतरराष्ट्रीयता अंतर्निर्भरता वाले इस विश्व में सभी देशों का यह साझा उत्तरदायित्व है कि सभी के लिए शांति, सुरक्षा तथा विकास के लिए कार्य करें तथा शीत युद्धवाद, शस्त्र दौड़ तथा दूसरी हानिकारक तथा विध्वंसक गतिविधियों से बचें। मतलब यहाँ मूल बात ये कही जा रही है गोर्बाचेव के द्वारा क्या कि भाई बढ़ती अंतर्राष्ट्रीयता, वास्तविक रूप में देखा जाए तो धीरे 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 राष्ट्र राज्य एक दूसरे पर निर्भर होते जा रहे हैं, तो बढ़ती अंतर्राष्ट्रीयता, हम्म, अंतर्निर्भरता वाले इस विश्व में, हाँ, पूरी दुनिया यदि आज देखें तो एक दूसरे के ऊपर निर्भर है, और वैसे भी आप भूमंडलीकरण का जमाना है आज, तो अंतर्निर्भरता वाले इस विश्व में सभी देशों का यह साझा उत्तरदायित्व, ये कह रहे हैं कि सभी देशों का ये उत्तरदायित्व है क्या कि सभी के लिए शांति, सुरक्षा तथा विकास के लिए कार्य करें। मतलब सभी के लिए शांति, सुरक्षा तथा विकास के लिए कार्य करें, सब राष्ट्र राज्यों का ये क्या है, दायित्व है, उत्तरदायित्व है। तथा शीत युद्धवाद, शीत युद्धवाद उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले शीत युद्ध था, सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, शीत युद्ध समाप्त हो जाता है। शीत युद्धवाद, शस्त्र दौड़, सभी राष्ट्र राज्य अपने अपने शस्त्रों को बढ़ाने में लगे हुए थे, पूंजीवादी गुट भी शस्त्र बढ़ा रहा है, है? समाजवादी गुट भी शस्त्र बढ़ा रहा है। तो यहाँ पर गोर्बाचोव कह रहे हैं कि शीत युद्धवाद, शस्त्र दौड़ तथा दूसरी हानिकारक तथा विध्वंसक गतिविधियों से बचें। मतलब यहाँ ये कह रहे हैं कि भाई इन सब विध्वंसक गतिविधियों से बचें, और बचें तो ऐसी स्थिति में फिर जो है पुनः संरचना की आवश्यकता है, और पुनः संरचना की आवश्यकता है तो निश्चित रूप में यहाँ पर शांति, सुरक्षा, विकास तथा कल्याण में जो है अपना योगदान देना चाहिए, और योगदान देंगे तो फिर ये जो शस्त्रधारी विश्व है, सैन्य ब्लॉक वाला टकराव है, शीत युद्ध है, इन सभी को समाप्त करना निहायत जरूरी है। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहीं देखिएगा आप, चार बात होगी, इधर ये आ गया जो है पांचवी बात, ये छठी बात लेते हैं हम, क्या आईएनएफ स्टार्ट, ये कुछ संधियां हैं जो कि शस्त्रों को कम करने की बात करती हैं। ये आईएनएफ स्टार्ट संधि के ऊपर भी मैं अलग से लेक्चर अपलोड करूंगा जब मैं व्यवहारिक राजनीति को समझाऊंगा, मतलब अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझाऊंगा। आईएनएफ स्टार्ट संधियों ने निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण के युग को जन्म दिया। मतलब वास्तविक रूप में देखा जाए तो ये जब पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट के सिद्धांत दिए गोर्बाचोव ने, तो इसके अंतर्गत वास्तव में निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण के युग को भी जन्म मिला। जैसे कुछ स्टार संधियां हुई थी, किसके लिए, इसके लिए भी कैसे भी हो जो है शस्त्रों की संख्या धीरे धीरे घटे, तो ऐसी स्थिति में संधियों ने निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण के युग को जन्म दिया। हालांकि आज हम देखते हैं कि शस्त्रों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, घट नहीं रही है, ठीक है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो सम्मेलन होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक विद्वानों ने ऐसे सम्मेलनों को जंगली जानवरों के सम्मेलन की संज्ञा दी है कि सम्मेलन तो होते हैं लेकिन अंतिम रूप में कोई समाधान नहीं निकाल पाते हैं कि भी कैसे भी हो शस्त्रीकरण के ऊपर प्रतिबंध लगाया जाए, निशस्त्रीकरण कर दिया जाए। चलिए अब आगे बात होती है, गोर्बाचेव ने स्पष्ट रूप में कहा है, क्या कहा है कि मानवता की व्यापक मानवीय मूल्यों, युद्धों तथा हिंसा रहित विश्व की स्थापना पर बल देने को कहते हैं। मतलब गोर्बाचोव वास्तविक रूप में मानवता की रक्षा हो, मानवता की रक्षा हो, मानव सभ्यता की रक्षा हो, इसके लिए व्यापक मानवीय मूल्यों, युद्धों तथा हिंसा रहित विश्व की स्थापना पर बल देने को कहते हैं। मतलब गोर्बाचोव स्पष्ट रूप में कह रहे हैं कि भाई हिंसा रहित विश्व की स्थापना हो। अब हिंसा रहित विश्व की स्थापना होगी तो ऐसी स्थिति में तनावों को तो रोकना पड़ेगा, है, शस्त्रीकरण के ऊपर रोक लगाना पड़ेगा, निशस्त्रीकरण के ऊपर बल देना पड़ेगा। मतलब एक ऐसी विश्व व्यवस्था की स्थापना हो जिसके अंतर्गत युद्ध नहीं हो, है, इसी के साथ में हिंसा रहित हो, उसमें कोई हिंसा नहीं हो, ये गोर्बाचोव कह रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम, ये छह बात होगी, सातवीं बात ये होगी, आठवीं बात, दोनों ने रूस के विदेश संबंधों को नई दृष्टि तथा प्रोत्साहन दिया। दोनों ने मतलब वास्तविक रूप में पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट ने वास्तविक रूप में रूस के विदेश संबंधों को एक नई दृष्टि दी और नया प्रोत्साहन दिया। किसके लिए? शांति, विकास और समृद्धि के लिए। मतलब ये टकराव को समाप्त करना चाहते हैं और शांति, विकास और समृद्धि की बात करते हैं, ये निशस्त्रीकरण की बात करते हैं। नेक्स्ट फिर आता है नौवें नंबर पर, नौवां बिंदु, 1990 में एक विद्वान है रशीद उद्दीन खान, इन्होंने छह परिवर्तन बतलाए जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में गुणात्मक परिवर्तन कर दिए। मतलब इन्होंने 1990 में ये कहा कि छह परिवर्तन ऐसे बतलाए हैं जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में गुणात्मक परिवर्तन हो गया। अब ये छह सिद्धांत मैंने यहाँ नोट कर रखे हैं, पहले ध्यान दें यहाँ, दुनिया के समस्त भागों में इन उपक्रमों का सकारात्मक तथा गरिमा से स्वागत किया गया। इन्होंने शीत युद्ध, संधि राजनीति तथा परमाणु शस्त्र दौड़ आदि की समाप्ति करके अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। बेटा बहुत महत्वपूर्ण बात है, आप नोट करेंगे यहाँ।
देखो 1990 में एक विद्वान है रशीद उद्दीन खान, इन्होंने छह परिवर्तन बतलाए जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में गुणात्मक परिवर्तन कर दिए। अब वो छह जो परिवर्तन या उपक्रम भी कहते हैं इनको, ये उपक्रम या परिवर्तन ये हैं जिनको मैं आपको बता रहा हूँ। उससे पहले ध्यान देंगे, गुणात्मक परिवर्तन दिए और दुनिया के समस्त भागों ने, मतलब दुनिया के अंतर्गत समस्त भागों का मतलब है तीनों दुनिया ने, तीनों विश्व ने, पूंजीवादी गुट, साम्यवादी गुट और अविकसित राष्ट्र, यहाँ मैंने लिखा ना, ये रहा तीन विश्वों का अस्तित्व। तो पूरी यहाँ मैंने लिखा है कि भाई दुनिया के समस्त भागों ने, दुनिया के समस्त भागों का मतलब है तीनों विश्वों ने, तीनों विश्वों ने इस बात को स्वीकार किया। तीन विश्व मतलब पूंजीवादी गुट, साम्यवादी गुट और इसके बाद में यहाँ पर देखिएगा आप अविकसित और निर्धन जो राष्ट्र हैं, तीनों विश्वों ने इस बात को स्वीकार किया। किसको? ये छह उपक्रमों को। ध्यान दें क्या क्या है ये, दुनिया के समस्त भागों ने इन उपक्रमों का सकारात्मक तथा गरिमा से स्वागत किया। ये जो छह उपक्रम है, इन्होंने शीत युद्ध, संधि राजनीति तथा परमाणु शस्त्र दौड़ आदि की समाप्ति करके अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। मतलब जो ये छह उपक्रम है, इन्होंने शीत युद्ध, संधि राजनीति तथा परमाणु शस्त्र दौड़ आदि की समाप्ति करके, मतलब शीत युद्ध की समाप्ति, संधि राजनीति की समाप्ति, परमाणु शस्त्र जोड़ है इसकी ऊपर भी समाप्ति के ऊपर विशेष बल दिया है, तो इनकी समाप्ति करके अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था में महत्वपूर्ण परिवर्तन किए हैं। ठीक है, इन छह उपक्रमों ने। अब वो छह उपक्रम कौन कौन से हैं जिसको कि दुनिया के समस्त भागों ने किसी न किसी रूप में स्वीकार किया है, चाहे वो पूंजीवादी गुट हो, चाहे वो साम्यवादी गुट हो और चाहे वो अविकसित निर्धन राष्ट्र हो। नंबर एक, निःशस्त्रीकरण द्वारा परस्पर उत्तरजीविता, मतलब सभी विश्व के भागों ने इस बात को स्वीकार किया कि भाई अगर हम निःशस्त्रीकरण के ऊपर बल देंगे तो ऐसी स्थिति में हम एक दूसरे को जीवित रख पाएंगे, इसलिए निःशस्त्रीकरण द्वारा परस्पर उत्तरजीविता पर बल दिया इन्होंने। दूसरा, सामूहिक सुरक्षा की संकीर्ण अवधारणा के स्थान पर समान सुरक्षा की विशाल अवधारणा को स्वीकार किया। मतलब वास्तविक रूप में रशीद उद्दीन खान ने जो दूसरा उपकरण बताया, परिवर्तन बताया, ये बताया है कि सामूहिक सुरक्षा की संकीर्ण अवधारणा के स्थान पर समान सुरक्षा की विशाल अवधारणा को बल दिया कि भाई जो है सभी की समान सुरक्षा होनी चाहिए। सामूहिक सुरक्षा की संकीर्ण अवधारणा को इन्होंने परिवर्तित कर दिया यहाँ पर। तीसरा है टकराव की स्थिति की अस्वीकृति तथा अंतर्राष्ट्रीय सह अस्तित्व के मुख्य नियम के तौर पर सहयोग की स्वीकृति। ध्यान दीजिएगा, टकराव की स्थिति की तो अस्वीकृति की, मतलब दुनिया के सभी भागों ने, तीनों विश्वों ने टकराव की स्थिति की तो अस्वीकृति की कि भी टकराव को धीरे धीरे समाप्त करो, समाप्त करो भाई, तभी जाकर तो उन्नीस सौ इक्यानवे सोवियत संघ का विघटन होता है। फिर टकराव की स्थिति की तो अस्वीकृति की तथा अंतरराष्ट्रीय सह अस्तित्व के मुख्य नियम के तौर पर सहयोग की स्वीकृति की। मतलब इन्होंने सहयोग की स्वीकृति की बात की और टकराव की अस्वीकृति की बात की। तो इस बात को भी जो है विश्व के सभी भागों ने स्वीकार किया और इसका प्रभाव भी पड़ा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर। चौथा है सामूहिक उत्तरदायित्व पर बल देना, मतलब सभी ने जो है सामूहिक उत्तरदायित्व पर बल दिया कि भाई सभी एक दूसरे के प्रति उत्तरदायी हो, विश्व में कैसे भी हो शांति की स्थापना हो। पांचवा है सांझी शांति, सांझी मतलब एक प्रकार से साझी कह सकते हैं, एक दूसरे से मिली हुई सांझी शांति तथा समृद्धि का एकीकृत अखंड सुव्यवस्थित अंतर्निर्भरता विश्व की स्थापना के लिए आर्थिक विकास पर बल, मतलब सभी ने आर्थिक विकास के बल की बात की है। और छठा है पुनः संरचना, लोकतंत्रीकरण तथा खुलापन। बेटा ध्यान देंगे, अब इसमें दोनों बातें आ गई, पुनः संरचना, लोकतंत्रीकरण तथा खुलापन, ये आ गया ना इधर खुलापन भी आ गया, पुनः संरचना भी आ गया। तो पुनः संरचना, लोकतंत्रीकरण तथा खुलापन, जिनमें दूसरे समाजवादी देशों के भी आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना शामिल है। मतलब वास्तविक रूप में यहाँ पर ये एक मुक्त स्वतंत्र विश्व की स्थापना करना चाहते हैं। मैंने लिख भी दिया यहाँ, मुक्त विश्व की स्थापना करना चाहते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, पुनः संरचना, लोकतंत्रीकरण तथा खुलापन, जिसमें दूसरे समाजवादी देशों के भी आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना शामिल है। मतलब एक मुक्त, एक स्वतंत्र विश्व की स्थापना हो जिसमें कि किसी भी रूप में टकराव की स्थिति ना हो, निशस्त्रीकरण पर बल दिया जाए, जो शस्त्र दौड़ प्रतियोगिता हो रही है उसके ऊपर रोक लगाया जाए। तो ये जो छह उपक्रम बताए इन्होंने, तो किसी न किसी रूप में इन छह उपक्रमों ने वास्तविक रूप में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित किया है। ठीक है बेटा, अब आगे बढ़ते हैं। नाइन टेन, दस नंबर बिंदु बना लेंगे इसको। शीत युद्ध का स्थान अब विकास के लिए शांतिपूर्ण सह अस्तित्व तथा सहयोग ने ले लिया है। बेटा ध्यान दीजिएगा, शीत युद्ध का स्थान अब विकास के लिए शांतिपूर्ण सह अस्तित्व तथा सहयोग ने ले लिया है। इधर आइएगा, सोवियत संघ का विघटन होता है 26 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को, और इसके बाद में 31 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत संघ का जो ध्वज है वो ध्वज हटा दिया जाता है और सोवियत संघ का जो उत्तराधिकारी देश बनता है रूस, उस रूस का ध्वज वहां पर फहरा दिया जाता है। तो आपके दोनों तिथि नोट करनी है, 26 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को इसका विघटन होता है और 31 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को उसका ध्वज बदल दिया जाता है, ध्यान रखेंगे। तो सोवियत संघ का विघटन कब होता है? उन्नीस सौ इक्यानवे में होता है। तो शीत युद्ध का स्थान मतलब सोवियत संघ का विघटन होते ही शीत युद्ध समाप्त हो जाता है, क्योंकि दो गुट बने हुए थे ना दूसरे विश्व युद्ध के बाद में, एक तरफ पूंजीवादी गुट जिसका नेतृत्व अमेरिका करता है, दूसरी तरफ साम्यवादी गुट जिसका नेतृत्व सोवियत संघ करता है। तो दोनों में अपने अपनी विचारधारा को लेकर के टकराव हो रहा था। तो अब क्या उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन होगा, सोवियत संघ का विघटन हो गया तो ऐसी स्थिति में जो सोवियत संघ था वो पंद्रह गणराज्यों में बढ़ जाता है। अब बढ़ जाता है तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, फिर शीत युद्ध का स्थान अब विकास के लिए शांतिपूर्ण सह अस्तित्व तथा सहयोग ने ले लिया। मतलब अब वास्तविक रूप में जो टकराव वाली विचारधारा थी, जो टकराव हो रहा था, जो शस्त्र दौड़ प्रतियोगिता हो रही थी, जो शीत युद्ध हो रहा था, जो एक प्रकार से गर्मा गर्मी हो रही थी, मस्तिष्कों में जो युद्ध लड़ा जा रहा था वो समाप्त हो गया। ऐसी स्थिति में उन्होंने शांतिपूर्ण सह अस्तित्व तथा सहयोग के ऊपर बल दिया। नेक्स्ट, शांति, सुरक्षा तथा विकास तो अब अंतर्राष्ट्रीय उद्देश्य बन चुके हैं। मतलब उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में सोवियत संघ का विघटन होने के बाद में शांति, सुरक्षा तथा विकास अब अंतर्राष्ट्रीय उद्देश्य बन चुके हैं। मतलब अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अंतर्गत वास्तविक रूप में आज शांति, सुरक्षा तथा विकास की बात की जाती है और ये तनाव के बारे में कहते हैं कि किसी भी रूप में टकराहट और तनाव नहीं होना चाहिए। इसलिए गोर्बाचोव ने वास्तविक रूप में पुनः संरचना और खुलापन की नीति के ऊपर बल दिया, इस नीति को अपनाया। और जैसे इस नीति को अपनाया वैसे ही जो है सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, उसके जो है पंद्रह टुकड़े हो जाते हैं। अगला है बहुकेंद्रवाद की उत्पत्ति। अब ध्यान दें बेटा, जैसे ही शीत युद्ध का अंत होता है, मतलब सोवियत संघ का जैसे विघटन हो जाता है, विघटन होते ही विश्व की व्यवस्था एक ध्रुवीय बन जाती है। संयुक्त राज्य अमेरिका सुपर पावर बन जाता है, अकेला अकेला ही सुपर पावर के रूप में आ जाता है। उससे पहले तो सोवियत संघ उससे टक्कर ले रहा था, लेकिन सोवियत संघ का विघटन होते ही एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था बन जाती है, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका एकमात्र सुपर पावर शेष रह जाती है। परंतु इसके बाद में साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि फिर नए नए राष्ट्र राज्य शक्ति के रूप में उभरने लगे, जैसे चीन है, है भारत है, जापान है, है तो ये नई नई शक्ति के रूप में उभरने लगे। तो ऐसी स्थिति में बहुकेंद्रवाद की उत्पत्ति होती है, मतलब एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था धीरे धीरे बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था में परिवर्तित होना शुरू हो जाती है। हालांकि अभी भी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का स्वरूप स्पष्ट रूप में उभरकर सामने नहीं आया। हम ये नहीं कह सकते आज निश्चितता के साथ कि अभी बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था होगी, नहीं नहीं नहीं, अभी धीरे धीरे जारी है ये प्रक्रिया। अभी तो हम ये कहेंगे कि पूरी दुनिया में वास्तव में अमेरिका का ही प्रभुत्व स्थापित है। चलेगा, बहुकेंद्रवाद की उत्पत्ति होती है। फिर आगे मैंने लिखा है यूएनओ, मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका के प्रति एक नया दृष्टिकोण। अर्थात वास्तव में उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में सोवियत संघ के विघटन के बाद में संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका के प्रति भी एक नया दृष्टिकोण उभर कर सामने आया कि भाई संयुक्त राष्ट्र संघ को भी वास्तविक रूप में जो है किसी न किसी रूप में विश्व में शांति स्थापना के लिए अथक प्रयास करना चाहिए। अगला है अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या या भूमिका में वृद्धि हुई है। ध्यान दें, अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या और भूमिका में वृद्धि, मतलब अंतर्राष्ट्रीय कर्ता कौन होते हैं बेटा? अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अभिनेता कौन होते हैं? राष्ट्र राज्य होते हैं। तो वास्तव में आज हम देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या ही एक सौ तिरानवे होगी, तो अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या भी बढ़ गई है और उनकी भूमिका में भी वृद्धि हो रही है। आज अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में सभी राष्ट्र राज्य बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आप कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या और भूमिका में वृद्धि हुई है। और जैसे ही वृद्धि हुई है आदि ने विश्व राजनीति के आधारों को बदल दिया है। मतलब अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या और भूमिका में जो वृद्धि होती है उसने विश्व राजनीति के आधारों को ही क्या कर दिया है, बदल दिया है। मतलब बहुकेंद्रवाद की उत्पत्ति, संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका के प्रति एक नया दृष्टिकोण, अंतर्राष्ट्रीय कर्ताओं की संख्या भूमिका में वृद्धि, इन सभी ने विश्व राजनीति के आधारों को ही बदल दिया है। ठीक है, यही तो हमें समझना है कि पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा है। तो ये सब कुछ परिवर्तित हो गया है। और अंत में मैंने लिखा है यहाँ, ये बिंदु नंबर 11 ले लेंगे, ये 12 हो गया और ये बिंदु नंबर 13 हो गया। आप नोट करें बेटा, अंत में मैंने लिखा है निष्कर्ष रूप में क्या, शांति, सुरक्षा, विकास, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व नोट करें, बीसवीं शताब्दी, बीसवीं, बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उत्पन्न हुई है। अब ध्यान दे जरा, मतलब वास्तविक रूप में बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में, क्या बोल रहा हूं मैं, नोट कीजिएगा, बीसवीं शताब्दी, अब तो इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है ना, बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में, अब ये उन्नीस सौ इक्यानवे में तो विघटन हो रहा है, तो बीसवीं शताब्दी का अंतिम दशक का शुरुआत ही तो है ये। तो यहाँ क्या है, बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में, अंतिम दशक में, तो अंतिम दशक ही तो आ रहा है, अंतिम दशक का प्रारंभ मान लेंगे हम। अंतिम दशक में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में वास्तविक रूप में शांति, सुरक्षा, विकास और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व उत्पन्न हुई है। मतलब बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में शांति, सुरक्षा, विकास और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व उभर कर सामने आया है। अतः हम ये कह सकते हैं कि पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट इन दोनों ही सिद्धांतों का ये प्रभाव पड़ा। क्या प्रभाव पड़ा कि आज अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में शांति, सुरक्षा, विकास तथा शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की बात की जाती है। अतः हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों ही सिद्धांतों का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के ऊपर व्यापक प्रभाव पड़ा है। ये हो गया आपका अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन के अंतर्गत तीसरा इसका पार्ट, पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध। मुझे पूरा विश्वास है आप इन दोनों सिद्धांतों को ठीक से समझ गए होंगे। मतलब ये पुनः संरचना और खुलापन अर्थात स्वतंत्रता, आज़ादी की बात करते हैं। जैसा कि अंत में मैंने यहाँ निष्कर्ष रूप में नोट भी कर दिया छठे पॉइंट्स में, जैसा कि रशीद उद्दीन खान ने कहा भी है कि पुनः संरचना, लोकतंत्रीकरण तथा खुलापन, जिनमें दूसरे समाजवादी देशों के भी आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना शामिल है, ये एक मुक्त विश्व की, स्वतंत्र विश्व की स्थापना के ऊपर बल देते हैं। और इसी का नतीजा ये है कि आज वास्तविक रूप में पूरी दुनिया के अंतर्गत भूमंडलीकरण, उदारीकरण, निजीकरण की जो प्रवृत्ति है उसके ऊपर विशेष बल दिया जा रहा है। और अंत में मैं ये कहूँगा कि वास्तविक रूप में इन दोनों ही सिद्धांतों का अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर ये प्रभाव पड़ा है। क्या प्रभाव पड़ा है? शांति, सुरक्षा, विकास तथा शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की बात की जाने लगी है। ये हो गया आज आपका अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन lecture-9 का पार्ट 3। मुझे पूरा विश्वास है आप गोर्बाचोव ने जो ये दो सिद्धांत दिए इन दोनों सिद्धांतों को ठीक से समझ गए होंगे। कल हम सोवियत संघ के विघटन के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो मुझे विश्वास है आप ये सब बातें ठीक से समझ गए होंगे। और बेटा कल का जो लेक्चर है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में समकालीन परिवर्तन संबंधित, इसका जो भाग होगा वो चौथा होगा, सोवियत संघ का विघटन, इसका क्या प्रभाव पड़ा है, ये सारी बातें समझा के, और उसके बाद में हम क्रमबद्ध रूप में इसके जितने भी सिद्धांत हैं, उपागम हैं, उन सबको समझाएंगे। और जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का सैद्धांतिक पक्ष कंप्लीट होगा, तुरंत हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का व्यवहारिक पक्ष भी आपको समझाएंगे। भले ही इसके ऊपर कितनी लेक्चर हमें अपलोड करने पड़े, लेकिन आईआर का पेपर, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का पेपर, मैं आपको निश्चित रूप में आईआर इंटरनेशनल रिलेशन बोलते हैं, बाकी वास्तविक रूप में इसको हकीकत नाम दिया जाए तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति ही कहेंगे हम। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में तो सभी प्रकार के संबंधों का अध्ययन किया जाता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत राजनीतिक संबंधों के ऊपर बल दिया जाता है। हालांकि आज अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अंतर्गत भी राजनीतिक संबंधों की चर्चा विशेष की जाती है। खैर ये सब बातें मैंने पिछले लेक्चर में आपको समझा दी हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहें कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध कहें, कि विश्व के मामले कहें कि अंतर्राष्ट्रीय मामले कहें कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था करें, सारी बातें मैंने आपको समझा दी हैं। तो पुराने से प्यारे विद्यार्थी, मुझे यकीन है आप अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो समकालीन परिवर्तन हो रहे हैं, इन समकालीन परिवर्तनों को इन चारों भागों के आधार पर आप अच्छे से समझ जाएंगे। और आप अच्छे से समझ जाएंगे तो मेरा मूल जो लक्ष्य है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझाना, वो है आपको समझा पाऊंगा। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.